Hello friends, welcome to our YouTube channel. अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पर रखना ताकि आपको जो न्यू अपडेट्स है वो सबसे पहले मिले। आज हमारा जो वीडियो होने वाला है ये थोड़ा सा स्टडीज़ से हट के होगा। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि कैसे हम एनएसपी की जो पेमेंट्स या स्टेटस है वो चेक कर सकते हैं अपने फ़ोन में। इसके दो तरीके होते हैं, एक या तो हम एक एप्लीकेशन के ज़रिए चेक करेंगे या दूसरा हम वेबसाइट से चेक करेंगे। दोनों तरीकों से हम देखेंगे। ये देख सकते हो, आपने पहले प्ले स्टोर में जाना है। यहाँ आपने एक एप्लीकेशन का नाम है उमैग ऐप, आपको वो सर्च करना है यहाँ और फिर यहाँ पर आपको वो इंस्टॉल करनी है। ये देख सकते हो मैंने ऑलरेडी किया है। और फिर ओपन करना है। यहाँ पर ओपन करते ही आपको यहाँ पर पहले ये लॉगिन मांगेगा, आपको लॉगिन करना है। फिर यहाँ पर आपको फ्रंट पेज ओपन होगा और यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर आपको नेशनल स्कॉलरशिप का एक मार्क नज़र आएगा। आपने इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर आपको नज़र आ रहा होगा ट्रैक स्टेटस, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है स्टेटस में कि आपका जो स्कॉलरशिप था वो फ्रेश एप्लीकेशन था या रिन्यूअल का, आपने वो सिलेक्ट करना है। जैसे कि यहाँ पर मैं फ्रेश का सिलेक्ट करता हूँ और फिर आपने एकेडमिक ईयर्स चूज़ करना है। यहाँ पर मेरा 2020 से 2021 तक है और एप्लीकेशन आईडी यहाँ पर आपको सिलेक्ट करनी है और यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ देनी है। फिर यहाँ पर आपको नीचे सबमिट का ऑप्शन मिलेगा, आपने यहाँ पर सबमिट करना है। देख सकते हो हमारा जो स्टेटस है वो यहाँ पर ओपन हुआ। इसी तरह आप दूसरे तरीके से भी देख सकते हो। आपने जाना है गूगल पर। गूगल पर आपको NSP payment ऑप्शन मिलेगा, ट्रैक एनएसपी, ये देख सकते हो। यहाँ पर आपको बैंक अकाउंट या बैंक का नाम भी दे सकते हो और अगर वो नहीं तो आपने यहाँ पर अपनी एनएसपी आईडी भी दे सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पर आईडी पेस्ट करूँगा और यहाँ पर आपको वर्ड वेरिफिकेशन देनी है। देन उसके बाद यहाँ पर आपने सर्च करना है। देखो यहाँ पर किसी किसी को payment non initiated for the beneficiary या किसी को यहाँ पर नीचे एक पेज मिलेगा जिसमें सब इंफॉर्मेशन आपको मिलेगी। अगर आपको इस वीडियो में कुछ सीखने को मिला तो चैनल को सब्सक्राइब करना। Thanks for watching.